गोविंद नामदेव ने कहा OTT कॉंटेंट को परिवार के साथ नहीं देखा जा सकता जी हाँ गोविंद नामदेव ने अपने रास्ते में वेब स्पेस के लिए बहुत सारे ओफर्स देखे हैं लेकिन अभी नीता ने OTT प्लेटफॉर्म पर निूडिटी और गौर दिखाय जाने के कारण उन्हें ठुकरा दिया हाल ही में हुई एक बात चीत में उन्होंने कहा OTT के पास कोई सेंसर बोर्ड नहीं होने के कारण जिस तरह की कॉंटेंट का निर्मान किया जा रहा है उसका जुका फोनोग्राफी की और ज्यादा है अब खुले आम लव मेकिंग दिखा रहे हैं जिसमें लोगों को परिवार के साथ देखने में काफी असुभिदा होती है मेकर्स का मानना था कि ये बहुत अच्छा है ये डाल दो तो लोग देखेंगे इसलिए एक टाइम पर हर OTT प्रेटफॉर्म पर इस तरह की कॉंटेंट की बहार सी आ गई नामदेव OTT पर दिखाई गई हिंसा और कुरूरता की और भी इशारा करते हैं और इससे बहुत पेरिशान करने वाला बताते हैं कहते हैं लोग इसे नहीं देख सकते और इसलिए इन सभी सीन्स को छोड़ कर सीधे में स्टोरी पर आता हूं इसमें से एक क्रियेटिव एंगल होना चाहिए इस तरह की सीन्स को अनावशक रूप से जोड़ने का कोई मतलब नहीं है लेकिन मुझे खुशी है कि समस्या का समाधान किया जा रहा है और चीज़े बदल रही है अभी नीता ने खुला सा किया कि निूडिटी और गौरक धंदे के कारण स्क्रिप्ट को अस्विकार करने के बाद उन्हें निर्माताओं से विशेश रूप से या उले करने के लिए कॉल आने लगे कि एक मजबूत कहानी के साथ एक निश्कित स्क्रिप्ट कैसे काम आती है उन्होंने कहा पहली बात में मुझे बताते हैं कि यह साफ सुप्री स्टोरी है यह कॉंटेंट सेंट्रिक है एक बार जो मुझे इस बात का आश्वासन मिल जाता है तो हम बातचीत को आगे बढ़ा तो बस इतना ही आपका इस खबर पर क्या कहना है और आपको यह खबर कैसी लगी हमें कमें सेक्शन में जरूर बताईएगा आपको बड़ कि कक बाव देखफ़ मैं देखा तर् सफखरेंगं लगंदा ग्ढ़खवां बावटावाचरी लग को इज ठोटना जरूर वो कि करेंटेंग 2 झाल झाल